नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं NMF news, आपके साथ मैं हूं namrata चौधरी। maharastra में मुख्यमंत्री को लेकर नाम फाइनल नहीं है। शपथ ग्रहण की तारीख तय हो गई 5 दिसंबर। यह भी तय हो गया कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसमें शिरकत करने के लिए आएंगे, लेकिन मुख्यमंत्री कौन होगा, फाइनल मुहर अब तक नहीं लगी है। हालांकि इस रेस में सबसे आगे अगर कोई दौड़ लगा रहा है तो देवेंद्र Fadnavis हैं। बिल्कुल आपने ठीक सोचा और समझा, लेकिन देवेंद्र Fadnavis का नाम सबके सामने लेने में इतनी दिक्कत क्या हो रही है, ये समझ से परे है। ये लेट लतीफी क्यों हो रही है, ये सबकी समझ से परे है। अब या तो इसके पीछे का कारण वही है जो हम सब अब तक पढ़ते और सुनते आ रहे हैं, वो ये कि shinde नाराज हैं। दूसरी तरफ अगर shinde गुट नाराज नहीं है तो फिर Fadnavis का नाम सबके सामने लेने में क्या दिक्कत है। हालांकि इस बीच आपको बताते चले, RSS ने भी साफ कर दिया है और बीजेपी को निर्देश भी दे दिए हैं, देवेंद्र Fadnavis को ही मुख्यमंत्री बनाइए। इसके ड्रॉबैक्स क्या हो सकते हैं, ये भी मोहन भागवत बताते हुए नजर आए हैं बीजेपी को, अगर देवेंद्र Fadnavis को मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया तो। उन्होंने साफ कहा कि दावेदार बहुत से हो सकते हैं, लेकिन देवेंद्र Fadnavis का नाम ही प्रमुखता से आगे रखिए। हालांकि आपको बताते चलें, maharastra के सियासी गलियारों में विनोद तावड़े, चंद्रशेखर बावनकुले, चंद्रकांत पाटिल और मुरलीधर मोहोल के नाम की भी चर्चा है। बताया जा रहा है कि विनोद तावड़े, चंद्रकांत पाटिल और मोहोल मराठा समुदाय से आते हैं, बावनकुले ओबीसी से आते हैं, लेकिन बावजूद इसके ब्राह्मण जाति से आने वाले देवेंद्र Fadnavis के समर्थन में जोर शोर से RSS ने भी प्रचार किया था और इसीलिए RSS ने कहा है कि भाई 3000 स्वयंसेवकों के साथ हर जिले में जिस तरीके से अभियान चलाया, महायुति की शानदार जीत सुनिश्चित की, उसका खामियाजा आपको पॉजिटिवली लेना होगा। यानी कि अगर हम चाहते हैं देवेंद्र Fadnavis मुख्यमंत्री बने तो आपको उन्हें बनाना होगा। RSS के फ्रंटल संगठन राष्ट्रीय मुस्लिम मंच से जुड़े एक नेता ने बता दिया कि संघ ने भाजपा नेतृत्व को स्पष्ट रूप से संदेश दे दिया है कि Fadnavis ही निर्णायक भूमिका में हमें दिखने चाहिए, वही मुख्यमंत्री पद के लिए चुने जाने चाहिए। संघ ने बीजेपी को चेतावनी दी है कि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो पार्टी को आगामी चुनावों में, खास तौर पर बीएमसी के चुनावों में भारी नुकसान हो सकता है। इसके अलावा संघ इस बात से भी निराश है कि जिन चार नेताओं को संघ ने तैयार किया वो संघ के मार्गदर्शन का पालन नहीं कर रहे। फिर चाहे अजीत पवार हो, Eknath shinde हो, इनको लेकर भी तरह-तरह की खबरें आ रही हैं। भाजपा के कुछ नेताओं द्वारा मराठा मुख्यमंत्री पर जोर दिया गया है। क्यों जोर दिया जा रहा है ये समझ से परे है, लेकिन RSS यानी कि मोहन भागवत पूरी तरीके से देवेंद्र Fadnavis के पक्ष में है। हालाँकि आपको बताते चले, अभी हाल ही की बात है, अजीत पवार का भी एक बयान सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने साफ-साफ इशारा दे दिया है कि बीजेपी का ही मुख्यमंत्री होगा और बीजेपी के पास सबसे बड़ा चेहरा maharastra में देवेंद्र Fadnavis ही है। लेकिन खबर तो यह भी मिल रही है कि देवेंद्र Fadnavis को हो सकता है ढाई साल के लिए ही मुख्यमंत्री बनाया जाए, ये फॉर्मूला काम कर सकता है। ढाई साल बाद उनको बीजेपी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाए और यहाँ पर यानी कि maharastra की कुर्सी पर अभी भी Eknath shinde को ना बैठाया जाए, किसी नए चेहरे को लेकर आया जाए। कुल मिलाकर इतना तो तय है कि shinde तो इस रेस से बाहर हो गए हैं। shinde को उनतीस के लिए मौका नहीं दिया जा सकता बीजेपी की तरफ से, क्योंकि आप जानते हैं राजनीति है, हर कोई अपने फायदे के लिए आता है। shinde के समर्थक लगातार इस बात का भरोसा दिलाने की कोशिश कर रही हैं कि shinde उद्धव नहीं है, shinde बाकी नेताओं की तरह नहीं है, वो पलटी नहीं मारेंगे, लेकिन फिर भी बीजेपी कोई रिस्क लेने के मूड में नहीं है। सीधे तौर पर बात तो नहीं हुई, लेकिन ये आप ये समझ लीजिए कि स्वाभाविक है कि जिसकी ज्यादा सीटें होंगी, खासकर अगर आप maharastra की बात करेंगे, बिहार को अगर आप छोड़ दें, maharastra की अगर आप बात करेंगे, जिसकी ज्यादा सीटें मुख्यमंत्री उसी का, और उसी कड़ी में देवेंद्र Fadnavis मुख्यमंत्री पांच दिसंबर को बनने जा रही हैं। ये लगभग लगभग तय माना जा रहा है। देवेंद्र Fadnavis के नाम पर RSS प्रमुख मोहन भागवत ने भी मुहर लगा दी, और लगाए भी क्यों ना, देवेंद्र Fadnavis सत्ता के लालची नहीं है, ये बात कई बार साबित हुई है। आप सोचिए, एक आदमी पांच साल मुख्यमंत्री रहा और उसके बाद फिर उप मुख्यमंत्री उसको बना दिया गया। उस टाइम पे कितनी कितनी बातें हुई कि डिमोशन कर दिया, देवेंद्र Fadnavis का पत्ता काट दिया। देवेंद्र Fadnavis ने सहर्ष उस फैसले को स्वीकार किया। तो अब जब पूरा कुनबा लगा है देवेंद्र Fadnavis के पीछे, तो फिर shinde को या किसी और को भी कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। अजीत पवार ने अपना समर्थन दे दिया है, shinde भी अब तो इस पक्ष में आना उनकी मजबूरी भी है। तो देखना दिलचस्प रहेगा कि कब तक इस नाम का ऑफिशियल तौर पर ऐलान होता है। लेकिन ये समझ लीजिए, RSS ने अगर मोहर लगा दी है तो आज नहीं तो कल कुछ घंटों बाद ऐलान ऑफिशियल हो जाएगा, ऐसी उम्मीद है। आप इस खबर को किस तरह से देखते हैं, कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें जरूर दीजिएगा।